मॉडल तो देखा ना, मोरबी का पुल टूट के गिरा, यही मॉडल है ना। पेपर लीक होते हैं वो मॉडल है, लट्ठा कांड होता है या केमिकल कांड होता है वो मॉडल है।
प्रजा बनाती है, हम बनाते हैं, पर हमारी गलती है कि सत्ताईस साल जब भाजपा लाते।
जनता बनाती है। हाँ, एक बार और बना दीजिए, हो सकता है कुछ बेहतर करते। कहते हैं भैया कि अगर कुछ कमी रह गई तो इस बार हो जाएगा पूरा।
इतना तो बिक गया कि हमारे को भी बेच देना है।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। इस वक्त हम गुजरात के अहमदाबाद जिले में मौजूद हैं और इस विधानसभा की बात करें तो धोलका विधानसभा है और कहा जाता है कि भैया सबसे बड़ा विधानसभा है पूरे गुजरात में और ऐतिहासिक जगह भी है। क्या ऐतिहासिक है वो इन लोगों से बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको दिखा दूं पीछे सरोवर है, इसकी भी कुछ ना कुछ कहानी होगी तो सबके बारे में जानेंगे, चुनावी क्या मुद्दे हैं उसके बारे में भी जानेंगे। तो भैया सबसे पहले तो बताइए कि इतिहास क्या है यहाँ का, इस विधानसभा का।
इस विधानसभा का इतिहास ये है कि जब पांडव लोग का एक साल वनवास हुआ तभी उन लोगों ने यहाँ पर वनवास किया हुआ था।
हम्म, अच्छा,
यहाँ पर भीम का रसोड़ा भी है।
अच्छा,
पांडव लोग जो भगवान की पूजा कर, हाँ, जो भगवान की पूजा करते हैं वो ओटा गांव है, उसके पास पांडवों का बनाया हुआ लिंग है, शिवलिंग भगवान जी का, वहाँ पर पूजा करने जाते थे।
खाना बनाते थे। हाँ, हाँ, अच्छा, हम्म,
ये सबसे बड़ा इतिहास है। ऐतिहासिक तालाब भी है यहाँ पे, मलाई तालाब।
हाँ, अच्छा, ये पीछे जो सरोवर है इसकी भी कोई कहानी है सरोवर की?
सरोवर की भी कहानी है।
क्या कहानी है?
ये सरोवर बहुत पुराना है। जब इसी टाइम ये सर यहाँ पर आज पास दुकाल हुआ बहुत काफ़ी टाइम पे, तब सपने में आए भगवान और उन्होंने कहा कि यहाँ खुदाई करो, उसके बाद इसके अंदर पानी आएगा।
अच्छा, हाँ, अच्छा, हाँ, अच्छा, इतनी बड़ी कहानी है विधानसभा की। और राजनीति वाली कहानी क्या है?
हाँ, राजनीति वाली कहानी में ये है भैया कि यहाँ के जो भाजपा के विधायक है पिछले तीस साल से आते हैं जीत कर, फिर भी कोई काम नहीं करते हैं और उनका काम है हर टाइम मिनिस्ट्री में बैठ जाना।
हाँ, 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 अच्छा, मिनिस्टर बन जाते हर बार।
हाँ, सबसे बड़ी हर टाइम मिनिस्टर बन जाते हैं, शिक्षा मंत्री, महसूल मंत्री, हर जगह का मंत्री बन देने का, पर जो विस्तार है उसका कोई विकास नहीं करना है, उसका कोई देना नहीं है।
अच्छा, हाँ, बनाते तो आप लोग है ना, जनता बनाती है।
प्रजा बनाती है, हम बनाते हैं, पर हमारी गलती है कि सत्ताईस साल जब भाजपा लाते हैं।
हाँ, सत्ताईस साल देखे हैं, क्या सोच रहे हैं?
कुछ नहीं, सत्ताईस साल में कुछ नहीं किया है भाजपा सरकार ने, महंगाई बढ़ा दिया और कुछ नहीं किया।
हम्म, हाँ, हम्म,
और ये ऐतिहासिक ये जगह अच्छी है, धोलका है, वो वनवास किया था पांडवों ने, एक साल छुपा वैसे रहने का था, वो यही रहा था।
हम्म, हाँ, हाँ, अच्छा,
पांच पांडवों की शाला है, भीम का रसोड़ा भी है, विराट राजा का महल भी है।
हाँ, अच्छा, सब इसी विधानसभा में।
हाँ हाँ, ये, ये, यही है।
चलिए आप बताइए क्या माहौल दिखाई दे रहा है फिलहाल गुजरात में सत्ताईस सालों के काम, और एक तरफ उनकी गौरव यात्रा चल रही है, दूसरी तरफ परिवर्तन यात्रा भी चल रही है, आम आदमी पार्टी भी लगातार रैली निकाली है, क्या सोच रहे हैं?
अभी हम यही सोच रहे हैं कि अब सभी जनता, पहले तो हम ऐसे सोचते थे कि कोई बुजुर्ग बड़ा बोलेगा तो उस पार्टी को वोट देते थे पहले।
अच्छा,
अभी क्या है कि पूरा आइडेंटिफिकेशन हो गया है कि पब्लिक को कि ये पार्टी पार्टी भी नहीं जाएगा। यहाँ के जो विधायक है वो भी पार्शलिटी रखते हैं, क्योंकि यहाँ के जो दलित विस्तार है उस साइड का कुछ डेवलपमेंट भी नहीं होने देते हैं।
हाँ, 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 अच्छा, हाँ,
यहीं की कई सोसाइटियाँ है जहाँ के बच्चे पढ़ाई के लिए निकलते हैं, वहीं पे वो साइड पे डिवाइडर होता है फुटपाथ, वो बच्चों को चल के वो लेडीज़ लेकर बच्चों को स्कूल पे छोड़ने जाती है, उसका भी कोई ठीक से व्यवस्था नहीं है और चौमासे के टाइम पे वो घुटन तक पानी हो जाता है। और ये बीजेपी बोलती है कि डेवलपमेंट है, मुझे तो कोई दिखाई नहीं, मॉडल भी नहीं है।
मॉडल।
मॉडल है कैसा है ये, ऐसा मॉडल मैंने जो बो, जो बोला वही मॉडल है कि नो नो विकास।
अच्छा, तो सत्ताईस साल में जब मॉडल बताया है तो भैया मॉडल ना हो कुछ तो और हुआ होगा ना काम।
आ, होगा, उनके कार्यकर्ता का होगा, शायद कॉन्ट्रैक्ट मिले होंगे उनको, अच्छी अच्छी जो कॉमर्शियल है कंपनी उनका उनका विकास होगा, आम पब्लिक का तो नहीं हुआ है।
अच्छा, हाँ हाँ, एक तिलकधारी भैया भी हैं। सत्ताईस सालों में अगर इतना कुछ नहीं हुआ है तो जनता बार बार सरकार क्यों बना रही है?
जनता सरकार बना नहीं रहे, जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं।
अच्छा, क्या बेवकूफ बना दिया?
हाँ, लॉलीपॉप दे के, लॉलीपॉप दे के, लॉलीपॉप दे के ये देंगे वो देंगे, कुछ देते नहीं है।
क्या बेवकूफ बना दिया? अच्छा,
हाँ, जनता का
क्या वादे थे पिछली बार के, क्या वादे थे?
सत्ताईस साल में आप देख लो, सत्ताईस साल पहले कांग्रेस की पार्टी थी, उसी टाइम गैस का सिलेंडर चार सौ साढ़े चार सौ में मिल रहा था।
हाँ। हाँ।
अभी क्या भाव है? ग्यारह सौ रुपया।
हाँ,
पढ़ाई भी देख लो, महंगाई देख लो, यहाँ धोलके में सत्ताईस साल से बीजेपी राज कर रही है।
अच्छा, एक ही विधायक है।
हाँ, तो यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज भी नहीं है, पढ़ाई के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, आरोग्य के लिए भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
अच्छा, हम्म, और भी काफी सारे लोग हैं, आप भी बता दीजिए क्या सोच रहे हैं इस बार? मतलब जिस तरीके से सत्ताईस सालों में बताया जाता है भैया दूसरे प्रदेश के चुनाव होते हैं वहां भी कहते हैं भैया मॉडल देखिए ऐसी बना देंगे आपके प्रदेश को, तो यहाँ का तो उदाहरण दिया जाता है ना।
का, कागज पर कागज पेज ही मॉडल है, ग्राउंड रिपोर्ट पर कुछ मॉडल नहीं है।
हम्म,
बस जनता को लॉलीपॉप देना ही काम है उनका, और कुछ करते नहीं, बस चिल्लाते हैं।
हाँ, हम्म,
डिबेट में भी उनके संदीप पात्रा हो वो सब आके चिल्लाते हैं, बाकी कुछ काम करते तो नहीं है, बस बताते मॉडल। मॉडल तो देखा ना, मोरबी का पुल टूट के गिरा, डेढ़ सौ लोग मर गए, यही मॉडल है ना। खा खा गड्ढे पड़ते हैं, गड्ढे पड़ते हैं रोड पे, इतने इतने गड्ढे पड़ते हैं, वहाँ देख लो वो मॉडल है। पेपर लीक होते हैं वो मॉडल है, या लट्ठा कांड होता है या केमिकल कांड होता है वो मॉडल है। यही मॉडल है उनका, और कुछ मॉडल नहीं। जनता को बेवकूफ़ बनाने का काम करती है और कुछ काम नहीं करती। सत्ताईस साल में कुछ नहीं किया, जो किया होता तो सरकारी स्कूलों भी चलती होती और बड़ी बड़ी हॉस्पिटलों में इलाज भी मिलता पब्लिक को, वो कुछ होता नहीं। बस आप बनाओ आयुष्मान कार्ड बनाओ, पब्लिक लाइन में खड़ी रही, क्या आयुष्मान कार्ड की क्या ज़रूरत है? आप बोल दो ना कि जनता के लिए खुला है तो जनता आए, इलाज करा के चली जाए, दस लाख हो या बारह लाख हो।
हाँ। अच्छा, सोच के आए थे कि भैया आज कोई मिलेगा तो बोलेंगे उस पर, हैं?
क्या नहीं नहीं, दिल की बात कुछ नहीं है, सच बोला हूँ और सच ही बताया हूँ, बराबर, कुछ गल, गलत नहीं बोला मैं।
पूरा दिल की बात निकाल देंगे। हाँ, आपको नाराजगी ज्यादा है।
क्या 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 नाराजगी, क्या जा...
ना, नाराजगी की बात नहीं, काम हुआ तो नाराज हो गए ना, नहीं काम हुआ तभी नाराज हुए हैं, बाकी काम हुआ होता तो क्या नाराजगी होती।
हाँ। अच्छा। हाँ।
जनता के प्रश्न नहीं सॉल्व होते, नाराजगी तो रहेगी ना।
हाँ। हाँ।
और जनता के बीच में
आपके हिसाब से गुजरात कैसा होना चाहिए, मतलब जैसा है उसमें क्या बदलाव होना चाहिए?
पहले तो बात समझ लो, गुजरात ऐसा होना चाहिए जब युवा अपने दो तीन साल में अपनी मेहनत करके कोई भी एग्जाम देने जाता है तो उसका पेपर लीक हो जाता है, तो उस बच्चे को कितनी दिक्कत होगी, उसकी मेहनत का जो फल था वो नहीं मिलेगा।
हाँ। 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 हाँ।
ऐसा मॉडल नहीं होना चाहिए, बरोबर।
हाँ।
ऐसा मॉडल होना चाहिए कि अपनी मेहनत का फल उसको मिले, पेपर लीक मत होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
ऐसे ऐसे लोगों के सामने कोई कार्रवाई होती नहीं।
ठीक है भैया, आप बताइए क्या सोच रहे हैं?
हम ये बता रहे, भाजपा सरकार बोलती है कि विकास करेंगे।
हाँ। हाँ।
अब अभी अहमदाबाद की बात देख लो आप, अभी नया अहमदाबाद के अंदर कालूपुर स्टेशन बना हुआ है, नया स्टेशन बना, ऐसे ऊपर से गिरा, पांच इंसान जख्मी हुआ।
हाँ।
तो अभी इनने नया बनाया हुआ है, अभी विकास किया, ये विकास है कि पाँच दिन भी नहीं हुए और गिर गया ऊपर से गिर। पब्लिक को बेवकूफ़ बनाती है सरकार, इनके इंसानों को टेंडर पास करवा के इनके ठेकेदार को पब्लिक को बेवकूफ़ बना रही।
एक बार और सरकार बना दीजिए, हो सकता है कुछ बेहतर कर दे।
क्या बेहतर करा है घर में?
एक बार और बना दीजिए, हो सकता है कुछ बेहतर कर दे। कहते हैं भैया कि अगर कुछ कमी रह गई तो इस बार हो जाएगा पूरा।
इतना तो बिक गया, क्या हमारे को भी बेच देना है? ये सब सर, सर, सरकार ने तो सब बेच दिया है, क्या हमारे को भी बेच देना है? अब सांस लेना भी बेकार हो गया हमारा तो, क्या हमारे को भी बेच देंगे सरकार?
भैया देश मजबूत हो रहा है, कह रहे कहते ना देश मजबूत हो रहा है।
कहाँ से मजबूत होता है? कमजोर है आज का युवान देखो आप, आज का युवान देखो बेरोजगार है, क्या है किसके पास है? महिला देखो, महिला बलात्कार, इनका क्राइम कितना बड़ा हुआ है ये सरकार आने से बाद। ये सरकार आने के बाद क्राइम कितना हुआ। अभी ये देखो पुल, मोरबी का पुल धराशायी हुआ, तो जब प्रधानमंत्री आने के लिए उस टाइम पे इनको मिला काम करने का, तो उस पे, उस टाइम पे इनके पास ग्रांट नहीं थी काम करने का उनसे पहले।
हाँ।
जब वो साहब आने वाले कुछ नहीं है, वो मजबूत कमजोर हुआ।
तो आपके हिसाब से देश मजबूत नहीं हुआ? अच्छा, कमजोर हुआ। आप बताइए, आपके हिसाब से मजबूत नहीं हुआ?
हाँ, अपनी जीडीपी
मजबूत कब देश था बताओ?
हाँ।
2008 में पूरे विश्व में मंदी थी, तब हमारे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी थे।
हाँ।
भारत के अंदर खबर भी नहीं पड़ी थी कि मंदी का माहौल आया है।
अच्छा।
वो टाइम देश मजबूत था, अभी तो कुछ मजबूत नहीं है।
हाँ।
महंगाई तो आपको पता है, हाँ?
हाँ।
इस टाइम अंबानी अदानी दोनों मजबूत है, उनके लिए काम करती है पार्टी, बाकी सामान्य इंसान के लिए कुछ काम नहीं है।
हाँ।
और एक चीज़ कि वो बता रहे हैं ना, शिक्षण की बात कर रहे हैं, सब प्राइवेट लेसन कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम या ये करके दिया है।
हाँ।
सरकारी स्कूलों बिना सामान्य वर्ग के इंसान अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएगा, बरोबर।
चलिए ठीक।
और और उन लोगों ने अपने दोस्तों को ही दिया है सब कुछ, जनता को कुछ कुछ नहीं मिला ना।
अच्छा, आपके लिए नहीं मिला कुछ?
मिला और मुझे मिला जब मेरे मे, मेरे बच्चे को अभी मैं पढ़ा रहा हूँ ना, आर टी आई आर टी आई बोलते हैं ना काका उसको, उसके अंदर जब 2000 2009 के अंदर मनमोहन सिंह ने सरकार लाई था, तब मेरे को बच्चे को फ्री का शिक्षण मिला है, बाकी मुझे अभी कुछ नहीं मिला।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।